श्री राधा श्री राधा ये उन उपास्कों के लिए कह रहे हैं जिन को अपनी एक एक ब्रत्ती प्रियालाल में समर्पित करनी है भेद सब्द इसलिये कि उन उपास्कों को जिन उपास्कों को नाना प्रकार के ग्रह कार करते हुए कामनाओं की पूर्ती लोक लोक अंतर के शुखों की चाह और फिर कल्यान ये एक अलग कोटी की उपास्टना की स्थिती है पर ये जो हम चर्चा कर रहे हैं उन उपास्कों के लिए कर रहे हैं जिनका सीधा लक्ष है समस्त कामनाओं को मिटा कर एक मात्र प्रिया प्रितम के शमीप पहुँचना इसलिए बहुत ध्यान से शुनिएगा अपनी एक एक व्रत्थी को प्रभु में करना बहुत कठिनकार है किशी उपास्षक ने प्रश्न किया कि जब तक हम प्रभु के दर्शन नहीं करते तब तक हमारी ब्रत्थी भगवदाकार कैसे हो शकती है ये केवल बुद्धि जनित प्रश्न है इस्थिती जनित नहीं है क्योंकि श्री कृष्न का वास्तिविक जो श्वरूप है वो ना किसी ने आज तक रचा है न रच पाएगा क्योंकि जो सचिदानन्द में रूप है वो प्राकृतिक श्याही से प्राकृतिक कलम से प्राकृतिक बुद्धी की भावना से नहीं रचा जा सकता है वो चिदानन्द में भावश रूप जब बुद्धी होती तो उस चिदानन्द रूप का दर्शन होता है और चिदानन्द भाव में तनिक भी प्राकृतिक ब्रत्ती नहीं रह जाती ना किसी बिशय की, ना देह की, ना लोग की, ना परलोग की बश एक मात्र वही प्रभू रह जाते हैं इस चरह मवस्था तक पहुँचने के लिए समर्थ है गुरू प्रदत्र नाम और मंत्र एक आगरता से सुनो और इसका मनन करो गुरू प्रदत्र नाम और मंत्र ये प्रधान बात है फिर्शी के अंतर गता जता है लीला गायन और लीला श्रवन नाम कीर्थन और शेवा प्रधान साधन है नाम और मंत्र नाम मंत्र मन बहुत कम लगता है इसमें जब तक वो निर्मल नहीं होता तब तक वो शंपुर्णत्या नहीं लगता ये जो बार बार वार विशय प्रियता है अन्य चिन्तन है ये सब विक्षेप डालता रहता है उपाशक प्रधम धरा में पहले नाम रटन संतत करे पहले नाम में तनमेता नहीं होती, रटन होती, पर संतत करे, बाणी से लिला गयन कर रहे हैं, बाणी से नाम की रतन कर रहे हैं, एक ही बात है, पर यह दिखा लिए हैं, तो रटन करें, ऐसी जगे हैं, जहां एक आगरता नहीं हो पारे, यह नाम रटन, और धीमें बोल सकते हैं, तो हम आपको समझाने के लिए करें, नाम रटन, नाम रटत आई सब सोही, देव शुबुद्धि क्रपा करिमोही, पोई सुगुन माला रचों, नित्य सुकंठ जुपहिरों तास, नाम की माला कंठ में बन जाए, तूटने न पावें, अंतर रहित निरंतर, ये है अभी बाह बात, अभी बगवदाकार ब्रति नहीं होगी इस समय, आगे बढ़ा, कुछ समय बाहरी चेश्टा रहित, अंतर से नाम चलने लगा, या मंत्र चलने लगा, एक दो सेकेंड चला फिर भागा मन, फिर भागा मन, उबना नहीं, परेशान नहीं होना, हतास नहीं होना, जो उपाशक धैर पुरुवक इंद्रियों को शैयम में रखने वाला, लक्ष प्रिया प्रितम की प्राप्ति, वो बार बार प्रयास ऐशा करेगा, जब ऐशा प्रयास बहुत काल तक चलेगा, तो धीरे-धीरे मन का बाहर जाना कम होने लगेगा, बंद नहीं होगा भी, कम होने लगेगा, जैसे ही मन का बाहर निकलना पाँच की आनेंद्रियों के साथ कम हुआ, और वो ठहरने लगा नाम में या मंत्र में, तब ठहरना माना जाता है, जब सरीर की विशुदी नहीं है, मैं जप राओं ये विशुदी नहीं है, केवल नाम चाया हुआ है, ये चाहे एक सेकेंड के लिए है दो सेकेंड के लिए है पांच सेकेंड के लिए आपका ब्याद जितना सफल हुआ है चल रहा है दिमाख में नेत्र में सब जगे नाम चाया है शुन रहे हैं देख रहे हैं चिंतन कर रहे हैं मैं कर रहा हूँ ये भी नहीं है इस ये भी स्मृति में नहीं कि मैं कर रहा हूँ बस नौम चलना है फिर वो बाहिद शाए फिर उस समेट रहा है बृतियों को फिर कभी एक शेकेंड के लिए अंदर डूब गया फिर अभी बगवदाकार नहीं हुआ अब ये अधिक टिकने का अभ्यास उसका जब पढ़ने लगा फिर शाहवा कि मिन्टों में उसकी पहुँचे एक मिनट, पांच मिनट, दस मिनट दस मिनट सुधी नहीं मैं कौन हूँ कहा हूँ केवल नाम चल ला है अब रूप प्रकाशित होगा वो कल्पना नहीं है वो तुमारी भावना नहीं है वो शाक्षात नाम के प्रभाव से प्रभु का रूप उतर रहा है प्रभु का उतार हो रहा है तुमारी बुद्धी में तुमारे नेत्रों में, तुमारे मन में अब जहां रूप की चपेट में आया पूरा अंता करन प्रेम बिकल हो गया शिथिल हो गया कुटुम देहते जाय छूट सभी बिदिना तो सदा सदा के लिए देवाओ ले हो गया जो जनम बरण का हेत देहा भिमान था सदा सदा के लिए ले हो गया अब तो ऐशी आंतरिक इस्थिती रहती है उस उपाशक की कि बाहर बरताओ करता चेश्टा करता हुआ भी जैसे सुशुक्ति में आपको देवान नहीं रहता सुशुक्ति में आपको अज्यान की धरा में बाहर चेतना नहीं रहती ऐसे संपुर्ण चेतना होने पर उसे बाहे चेश्टा करने पर भी बिश्मरती नहीं होती अंतर में वही नाम वही आनंद वही रूप बाहर बड़ी गंभीर वरती से बेवार कर रहा है इशी बगवदा कारवरती की जब गाड़ हवस्था होती है और निरंतर यही इस्ठिती रहती है तब भाव देह का प्रादुर्भा होता है आप दिब देह और दिब मिलन और दिब शेवार्थात लीला पात्र बन करके लीला में प्रवेश यह अत्यंत दुरलब गती है यह अत्यंत दुरलब बात अत्यंत दुरलब बात है पर यह प्राप्त नाम से मंत्रशे होता है शाहयोगी जब आप शेवा कर रहे हैं पत्रावली, पुश्प, माला, पोशाग, आभूशन, भोग, आरती ऐशी तनमेता करो कि कुछ याद न रहे और आरती बना रहे तो नाम चल रहा है चिंतन में श्री जी के प्यार में भरे हुए आरती बना रहे है जो सेवा कर रहे तनमयाहा डूबने की कोशिश करो उसमे बगल में कौन बैठा है, क्या बात कर रहा है, ये सब छोड़ो जिस सेवा में हो, बिलकुल उसमें तनमय हो जाओ श्री जी के लिए रश्रुई अमनिया कर रहे तनमय होकर आप देखो कितना आनंद कानुबह होगा तुम्हारा चिंतन ही तुम्हारा धन है तुम्हारा चिंतन ही तुम्हारा साधन है तुम्हारा चिंतन ही तुम्हारा साध्य है इस बात को समझो ये बहिर मुक्ता छोड़ो जीव की ऐसी दशा हो रही है कि नरक कुंड से निकाल के अम्रत कुंड में डालो न तो कहता मुझे क्यों निकाला नरक कुंड से क्यों निकाला मुझे वहीं रहने दो अच्छा लगता है नरक कुंड में पर जैसे मां अत्यंत दुलार से भरी हुई अपने बेटी की बात नहीं सुनती उसको श्वस्त और शुकी करना चाहती है ऐसे ये रिशी मुनी शास्त शद गुरुदेव ऐसे प्रयासरत हैं यदि आप सहयोग कर दे तो ये दुरलब गती आपको शुलब हो जाए एक विश्वास प्रिया प्रितम का नाम मंत्र ना छुटने पावे जब सरवत्र हैं तो सब रूपों में वही हैं पर जो उनका रूप है वो केवल नाम जानता है केवल नाम दूसरा नहीं नाम जिसे रूप का परिचे करा दिया उसे हो गया अन्य था वो रूप आज तक कोई प्रकत में रंग ही नहीं पैदा हुआ कि वे उस रूप को भर सके अपने रंग से पीता अरुनच्छवी मनंत तडिल लता भाम एक बिजली की कांती तो उतार नहीं सकते आप प्राकृतिक बिजली की कांती पी अनंत बिजली की कांती पीत और अरुनिमा लिये हुए श्री प्यारी जुके श्री अंग की कांती या प्यारे जुके श्री अंग की कांती कैसे उतार सकते हैं वो नाम देगा वो नाम वो नाम रूप लाएगा हमारा परंबिश्राम तन्मयाहा इस शब्द पे है तन्मयाहा हम श्री जी के शेवा में तो बस सेवा में ही हैं हम नाम में ही हैं मंत्र में ही नत्य कर रहें तो शामने कर रहें प्रिया प्रितम हैं सामने गार है तो उनको हम रिजहार हैं सामने वो सुन रहे हमारे बैठे ये कोई बहुत दुरलब बात नहीं है क्योंकि वो है वो शत्य हैं सर्वत्र है तनमया इस्तिति क्या इसका साक्षात कारतो करो एक एक ब्रत्थी जिधर लगाओ जिधर का मतलब सेवा, नाम, बाणी, गुण कीरतन, गुण स्रवन या ब्योहार में भी तो शम में बगवत भावना करते हुए अपने राधावल लवलाल को दृष्टी में रखते हुए उनी की प्रशनता के लिए बात करना, सेवा करना, आदर करना हमारी दृष्टी में एक का ही आदर होता है किवल, राधावल लवलाल का हम एक से ही बात करते हैं किवल राधावल लवलाल से एक से ही लड़ना, जगड़ना, प्यार, दुलार, रोना, धोना एक से ही है दूसरों न कोई, अब ये इस्थिती बहुत काल, ये सब बाते छोड़ो, आज अभी इसी च्छन, ऐसी तनमेता बनाओ, कि हम प्रियालाल से अलग हैं, ऐसा भावी खतम हो जाए, इसलिए, ये लबधा, पुमान सिद्धो भवती, अम्रतो भवती, तरप्तो भवती, निर्दवंदो भवती, हाँ, जिसको प्राप्त करके तरप्त हो जाता है, निर्दंध हो जाता है गुणातीत हो जाता है कोई शोख कोई चिंता कोई चा कोई बै नहीं वो अंदर ही है आपके चिंतन एक-एक ब्रत्ती तुम्हाँ अब इसका तो अब्यास किया नहीं अब्यास किया है बाहर बहिर मुख विसेयों को देखना विसेयों को भोगना विसेयों के प्राप्ती के लिए रोना कोई एक रो के सामने पर किसी नहीं कहा कि देखो उसकी सुर्दा अरे उसकी सुर्दा विसेयों के लिए प्रियाजु के लिए नहीं है प्रियाजु के लिए नहीं रो राक वो चाराय की एक क्रपद रिष्टी करो मेरी कामना की पूर्ती हो जाए हो जाए अखिल कुल ब्रिम्हान्डों के साहब के दास के सामने गिरे हो देख लेगा ये सादु संग का फल नहीं सादु संग का फल है कि तुम्हारा ये गिगियाना मांगना मिट जाए तरप्त हो गए एक एक रोम रोम कृत करत्यता से पुल कित है नाम रूप लीला दाम ओ पर बड़ी विडमना है ऐसी वस्तू प्राप्त है उसका श्वाद न लेकर बाहर गूम रहे हो तुमारे हिरदे में पहुँच गया राधा नाम मंत्र उसका तुम श्वाद नहीं ले रहे ऐसी अदभुद प्रेमवरत्ती नाम प्रगट करता है ऐसा अदभुद ज्यान प्रगट करता है ऐसी अदभुद सिध्या सिराधा किंक्रि नाम लुठत चरण यू रधुता सिध्य कोटी अगर ऐसा कोई सूत्र मिलता विधान मिलता कि सबका कल्यान चाहो तो कर सकते हो संतों का हिर्द ऐसा हो तो अपने संकल्प से सबको परमधाम पहुचा देते पर भगवान ने भी ऐसा नहीं कहार सामने अरजुने उनसे कह रहे आप अपना चित मेरे में लगाईए मेरा चिंतन तुम के वल कीजिए बस अनन्यचेता सततम यो माम इस्मरतिनित्यशा तश्याहम सुलभा सामने खड़े अहम सुलभा किसके लिए अनन्यचेता के लिए नहीं सामने खड़े मेरा अनन्यचिंतन करो मेरी स्मरति में डूबो मैं सुलभू नहीं तो सामने खड़ाओ अनवो नहीं कर सकते अरजुन जी से कह रहे तश्याहम सुलभा पार्थ नित्युक तश्योग इना डूबो इस समय डूबने का है यववन अवस्था ऐसा संयोग तुम्हारे भागी को देखकर देवता लल चाते हैं काश मुझे एक बार भारत भूमे में जन्म हो और मुझे ऐसा संयोग मिल जाए तो मैं अपने को इस देव योनी से भी उचे भगवत दाशत्त को भगवत स्वरूप को प्राप्त कर लूँ भगवान के नित्यधाम का वाशी बनूँ देवता भी देव दुर्लब योनी कही गई है तुम्हें बहुत बड़े आउत्तुम अभागी नहीं हो तुम्हारे भाग की प्रशंशा है कि तुम्हारे भाग में वईराग मार्गशे चल कर श्री जी की तनमया हिस्थिती उनके चरणों के शमीब पहुँचने का सो भाग मिला है गर्व करो इस बात का कि हम महारानी जू के हैं हमारे भाग में महारानी जू हैं बिशय नहीं कर्म बंधन नहीं हमारे भाग में प्रियालाल का प्रेम बंधन है निरंतर भजन प्रायण रो विश्वास करो आप अपने मार्ग को शमझिए अपने हरदे की स्थिती को जाचिए बार बार इन बातों का मनन करके इनको हरदे में धारन कीजिए इसी जन्म में जीवी तवस्था में प्रभू की साक्षातकार की योग्यता प्राप्त कर लो मान लो मेरी बात वो दूर नहीं है वो आख बंध करो या खुला वो शामने ही है बस आपको इनकी चाह करनी है इनमें तनमे होना है खूब नाम जब करो खूब मंत्र जब करो एक शण भी खाली मत रो सावदानों कर चलो समय बरबाद मत करो समय से कीमती कुछ नहीं है वो इसकी वास्तिविक कीमत केवल भगवत चिंतन है केवल भगवत नाम रूप लीला गुण है शिरादाव लवला लगी